अस्सलाम वालेकुम welcome to my YouTube channel. I hope आप सब ठीक ठाक होंगे, मैं भी ठीक हूँ और आज मैं आपके साथ My Kidnapper 2 का ट्वेंटी थर्ड पार्ट शेयर करने वाली हूँ। पहले वाले पार्ट नहीं देखे तो वो भी देख लीजिएगा, लिंक आपको मिल जाएगा। स्टोरी पसंद आए तो like और कमेंट कर दीजिएगा। जो लोग चैनल पे नया चैनल को subscribe कर दीजिएगा और आप लोग तो बिल्कुल स्टोरीज़ नहीं देख रहे ना ये वाली और ना ही एंग्री बर्ड वाली, यार क्यों नहीं देख रहे मुझे बताएं यार, क्या ही मसला है, अब तो मैचेस भी ख़त्म हो गए हैं। और चले हम अपनी स्टोरी की तरफ चलते हैं और अब ये स्टोरी तो सच में एंड की तरफ ही जा रही है, तो अब इसको मैं मज़ीद लॉन्ग नहीं कर सकती ना, आप लोग मुझे बोलिएगा। वांगची दो दिन हॉस्पिटल में रहने के बाद फाइनली आप अपने घर वापस आ ही चुका था, अपने एक अदद हस्बैंड और एक अदद बच्चे के साथ। और बाकी टाइम वो घर पे ही रेस्ट करने वाला था, बाद में स्टिचेस तो फिर खुलते ही रहेंगे। और जैसे वो घर में आया था, सैन ने उसका हाथ पकड़ा हुआ था और मुश्किल से चल रहा था और बच्चे को तो रीटा ने उठा रखा था और ज्योति जो कि वांगची का सारा सामान उठाई हुई थी और रजिया और सैन की मामा वो तो पहले पहुंच चुके थे। आखिर उन्हें अपने प्यारे से बाओ पे और छोटू को वेलकम जो करना था। हाँ छोटू, छोटू का अभी तक कोई नाम नहीं रखा गया था, इसलिए वो छोटू ही था। सैन के लिए जूनियर और वांगची के लिए छोटू और बाकी साहब के लिए छोटे मालिक और छोटे साहब। जैसे ही वांगची ने घर के अंदर कदम रखा था, उसके ऊपर तो जैसे कितने सारे फ्लावर्स ही गिराए गए थे और वो कितना ज़्यादा ही खुश हो रहा था, इतने ज़्यादा प्यार पर, उतने ज़्यादा इम्पोर्टेंस पर। और ये सच था, इस घर में उसे बहुत ज़्यादा प्यार और बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस मिली थी, इतनी ज़्यादा कि वो जैसे अपने पहली ज़िंदगी के सारे दुख भूल ही गया था। और रज़िया आंटी आप उसके ऊपर फूल फेंके जा रही थी और उसकी सासू माँ ने तो आगे बढ़ के जैसे उसे आग कर लिया, आप वो उसके फोरहेड पे किस कर रही थी। Thank you वांग जी, मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ और मैं बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा ग्रेटफुल हूँ कि मुझे तुम जैसा सन इन लॉ मिला। तुम बहुत अच्छे हो, बस अपना मेरे बच्चे का और अपने बच्चे का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना और हमेशा खुश रहना और कभी भी दुखी मत होना, मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ मेरे बच्चे। उन्होंने वांग जी को आग कर लिया था और वांग जी को जैसे अपनी मामा ही याद आ गई थी, जिसे उसने बस आठ साल की उम्र में तो खो दिया था। वो बस उनके साथ गले लगा रो ही रहा था। आज अगर उसकी मामा ज़िंदा होती तो वो कितना ज़्यादा खुश होती और वो ऐसे ही उसे प्यार करती, लेकिन जाने वालों को कौन ही रोक सकता है और ये भी तो उसकी मामा ही है ना। और फिर सैन ने मुश्किल से ही अपने आंसू कंट्रोल किए थे और फिर वांग जी के सर पे हाथ रखते हुए बोला, ओए पहलवान चुप हो जाओ, क्या इमोशनल ड्रामा लगा रखा है। और मामा प्लीज़, आजकल आप कुछ ज़्यादा ही सीरियल देख रही हैं, क्या कर रही हैं, मेरे बाबू को रुलाने की ज़रूरत नहीं है, अभी वो ठीक नहीं हुआ।
ओ हाँ, I am sorry, चलो चलो तुम्हें किसी से मिलाना है। वांगजी जो कि हैरान ही हो गया था, हर अब किससे मिलाना है? वो जैसे ही आप अपने रूम में दाखिल हुआ था, वहाँ कोई और भी बैठा उसका वेट कर रहा था और उसके पास कितने सारे गिफ्ट और कितने सारे स्वीट्स और कितने सारे फ्लावर्स थे। वो जैसे पूरा का पूरा कोई ट्रक ही उठा लाई थी। और वांगजी तो जैसे उन्हें देखते ही चीख पड़ा था, ग्रैनी आप। वो एकदम से जैसे दौड़ने लगा था, लेकिन सैन ने उसे फिर से पकड़ा। ओए पहलवान, कहाँ भागे जा रहे हो? अपनी हालत का ख्याल करो, मैं लेके जा रहा हूँ ना तुम्हें। और फिर वांगजी को अब सच में पेन ही होना शुरू हो गया था। उसने एकदम से भागने के लिए टांगे जो फैला ली थी और फिर सैन ने उसे जैसे गोद में उठा लिया था, चलो चलो लेके चलता हूँ। और ग्रैनी तो जैसे सैन के और वांगजी के इस प्यार को देख के खुशी हुई जा रही थी। सैन ने ग्रैनी के पास पहुंच के वांगजी को बता दिया था, लो मिलो आप इनसे। और फिर ग्रैनी ने भी वांगजी को हक कर लिया था। वो कितनी ज़्यादा खुश थी और कितनी ज़्यादा इमोशनल हो रही थी। तो बस वांगजी को प्यार किए जा रही थी। और फिर सैन ने बोला, तो ग्रैंड सासू माँ मैं भी यहाँ पे हूँ, क्या आप मुझे प्यार नहीं करेंगी? अरे हाँ चीकू, तुम्हें क्यों नहीं, तुम तो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस हो, इस पिंकू से भी ज़्यादा तो मुझे तुम प्यारे हो। पिंकू? कौन पिंकू? सैन हैरान हो गया, अरे ये पिंकू। ग्रैनी प्लीज़ इनके सामने ऐसा वैसा कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है। क्यों ज़रूरत नहीं है? ये पिंकू कौन है? अरे पिंकू कोई और नहीं है, ये तुम्हारी वाइफ वांगजी है। क्या पिंकू? और अब सैन को तो कितना अजीब लग रहा था। हाँ मुझे बहुत ज़्यादा शौक है ना बच्चों के निकनेम रखने का, इसीलिए मैंने इसका नाम पिंकू रखा था। जब ये पैदा हुआ था तो बहुत ज़्यादा क्यूट था और फिर मैंने इसका नाम पिंकू ही रख दिया था। मुझे ये बहुत प्यारा लगता था, एकदम पिंकी पिंकी सी डॉल जैसा। और सैन को तो अब अपनी हंसी रोकना मुश्किल हो गया था। ओह पिंकी डॉल, ओहो वाह जी वाह, मेरा पहलवान पिंकी है, बहुत मज़ा आएगा अब तो। वो उसे देख रहा था और चिढ़ा रहा था और वांगजी ने बस मुँह ही बना लिया। ग्रैनी ये कोई अच्छी बात नहीं है, यहाँ कोई मुझे पिंकू नहीं कहता और आप भी प्लीज़ मत बोलें। और क्या अच्छा लगता है कि मैं अब एक बच्चे की माँ हो के पिंकू पिंकी डॉल बना फिर दूँ? हाँ अच्छा तो नहीं लगता। क्यों नहीं अच्छा लगता? बिल्कुल अच्छा लगता है। जब मैं एक बच्चे का बाप हो के चीकू हो सकता हूँ तो तुम भी पिंकू हो सकते हो। मैं तो पिंकू ही बोलूँगा। हाँ छोटू की मामा पिंकू। सैन उसे चढ़ा रहा था और वांगजी पास साहब ग्रैनी की तरफ ही देख रहा था। और फिर ग्रैनी ने जैसे सैन को टैप किया था, ओए मेरी पिंकी डॉल को ज़्यादा तंग करने की ज़रूरत नहीं है। और तुम्हारा नाम चीकू किसने रखा था? कभी अपनी माँ से पूछा तुमने? Don't tell me granny. हाँ सच में मैंने तुम्हारा नाम चीकू रखा है। तुम्हारी माँ आती थी तो उसे चीकू बहुत ज़्यादा पसंद थे और हमारे घर में तो इतने ज़्यादा चीकू खाती थी वो, तो मैंने उसे बोल दिया था जो भी तुम्हारा पहला बच्चा होगा मैं तो उसका नाम चीकू ही रखूँगी। और फिर जब तुम पैदा हुए और वो उसे हमारे घर लेके आई तो मैंने तो तुम्हारा नाम चीकू ही रख दिया था और देखो आज तक तुम चीकू ही हो।
यानी के पास चीकू खाने की वजह से मैं चीकू ही हो गया। और अब सैन को भी अजीब लग रहा था। हाँ जैसे मैं पिंकी हो गया वैसे तुम चीकू। अब मज़ा आया। ओ छोटू किधर गया? उन्होंने बच्चे के पूछा था और फिर ग्रैनी ने उसे गोद में ले लिया। ये सच में बहुत ज़्यादा क्यूट है, बिल्कुल मेरे वांगजी जैसा। नो ग्रैनी, ये मेरे जैसा है, इसकी आंखें मेरे जैसी हैं, इसके गाल भी मेरे जैसे हैं। हाँ लिप्स बस वांगजी पे चले गए हैं, लेकिन कोई बात नहीं है, मैं गुजारा कर लूँगा। अच्छा आप इसका कोई नाम तो रखिए ना, आप बताएं क्या नाम रखेंगे? ग्रैनी प्लीज़ आप इसका नाम कोई चिंकू पिंकू मत रख दीजिएगा प्लीज़, मैं आपसे कह रहा हूँ। हाँ क्यों रखूँगी, मैंने तो सोच लिया इसका नाम, मैं इसका नाम रखूँगी शिवान। वाह, लेकिन इसमें तो वांगजी का नाम ही ज़्यादा, मेरा कहाँ चला गया? अरे तुम्हारा सरनेम है ना, बस ठीक है काफ़ी है। इसका नाम शिवान ही होने वाला है, बस मैंने बोल दिया और ग्रैनी ने बोल दिया था और आप उन दोनों को चुप ही रहना पड़ा था। और लाइफ तो जैसे तब खुशियों से भर गई थी वांगजी के लिए। वांगजी को तो अब एक साथ पांच पांच औरतों का प्यार मिल रहा था और सैन जिसने सोचा था कि वो बाप बन के कोई बहुत ज़्यादा बड़ा तीर ही मार चुका है, उसकी लाइफ तो जैसे अजीरन ही हो चुकी थी। वांगजी को हद से ज़्यादा इम्पोर्टेंस मिल रही थी और सैन तो इस बात पे कितना ज़्यादा जेलस होता था। हाँ एक बच्चा पैदा कर लिया, अरे हज़ारों लोग बच्चे पैदा करते हैं, इसने कौन सा दुनिया का अनोखा बच्चे पैदा कर लिया है? ऐसी कौन सी हलाई मखलूक दुनिया में आ गई है या कौन सा आठवां अजूबा पैदा हो गया है जो इसको इतनी ज़्यादा इम्पोर्टेंस मिल रही है। रजिया, रीटा, ज्योति, मामा और ग्रैनी वो तो सब पांचों की पांचों जैसे एकदम वांगजी के आगे पीछे रहती थी। कभी कोई उसको मसाज दे रहा होता था और कभी उसके लिए कोई सूप बना के लाता था। और ज्योति और रजिया तो जाने क्या क्या पढ़ पढ़ के फूंकती ही रहती थी, हाँ ताकि वांगजी को नज़र ना लग जाए। और बच्चे का भी तो यही हाल था। ज्योति ने ना जाने कौन कौन से ज्योतिषी बाबा से ला ला के उसे तावीज़ ही डाल दिए थे और सैर ने कितना ज़्यादा मना किया था, लेकिन फिर उन्होंने बोला क्या मैं तुम्हारा माँ नहीं है साहब, मैं ऐसा करेगा, मैं ज़रूर करेगा, रोक सकते हो तो रोक लो। और फिर सैन को चुप होना पड़ा। और फिर रजिया आंटी भी कहाँ पीछे रहने वाली थी, उन्होंने भी बहुत सारे तावीज़ ला के जैसे बच्चे के गले में डाल ही दिए थे। अरे बच्चा जो कि इतनी मुश्किलों के बाद दुनिया में आया था तो उसकी हिफाजत करना ज़रूरी था ना, कहीं कोई उसे जिन भूत ले जाता तो फिर। और वांगजी ने भी नहीं रोका था, वो बस इन सारी औरतों के प्यार के लिए बहुत ज़्यादा थैंकफुल था। और ग्रैनी वो तो उसके लिए बहुत पुराने पुराने पता नहीं कौन कौन से खाने बना के लाती थी जो कि उसको उसकी हेल्थ में मदद देंगे। और मामा वो तो बस बैठ के उसको कोई ना कोई स्टोरियाँ सुना रही होती थी, उसकी टेंशन को कम करने की कोशिश करती थी। वो नहीं चाहती थी कि वो।
बच्चा पैदा करने के बाद ज़्यादा ही तन्हाई का शिकार हो जाए। और बची रीटा, हाँ वो बस सैन के लिए खाना बना देती थी या उसके थोड़े थोड़े काम कर देती थी, लेकिन उनके पास भी इतना टाइम नहीं होता था क्योंकि उन्हें भी तो हर छोटू को संभालना होता था, शिवान को। और अब सैन बस सबके तमाशे देखे जा रहा था। मुझे तो लगता है मैं घर में बिल्कुल बेकार हूँ, कोई मुझसे प्यार नहीं करता, कोई मेरा कोई काम नहीं करता। और फिर सैन के ऊपर एक और भी मुसीबत आ चुकी थी। हाँ वो पांचों की पांचों औरतें जो कि वांगजी के आगे पीछे लगी रहती थी और बच्चे को संभालने का काम भी अब उसके बाप को ही करना पड़ता था। कोई औरत कभी वांगजी के सर में तेल लगा रही थी तो कोई कभी उसे मसाज दे रही होती थी। और फिर बचा कौन? सैन। हाँ और उसे करना ही था, जब भी वो फ्री होता कोई ना कोई आके उसकी गोद में बच्चे को डाल देता। साहब ये देखे बाबा रो रहे हैं, इनको ज़रा उठा लें। और बाबा फिर रोते ही नहीं थे, वो और भी बहुत कुछ करते थे। और फिर बाबा के पापा को ही सब ठीक करना पड़ता था, बच्चे के पैम्पर साफ़ करने से लेके उसे चेंज करवाने था, सारा काम पापा को ही करना पड़ता था। हाँ सही है, पहले मज़े और फिर सज़ा भी तो उसे चाहिए थी ना। और बच्चा भी कुछ ज़्यादा ही अच्छा था जो कि अपनी माँ के पास एकदम शरीफ ही रहता था और बाप के पास आते ही तो जैसे उसका पेट खराब हो जाता था। और सैन को बस यही सारे काम करने पड़ रहे थे। मैं इसके लिए जल्दी कोई नैनी का बंदोबस्त करता हूँ, बहुत हो गया, मैं शूटिंग करके आऊँ, वहाँ पे गले फाड़ फाड़ के आऊँ और यहाँ पे आके क्या करूँ, मैं बच्चे संभाल रहा हूँ। और ऐसे ही आप दिन गुजर रहे थे। वांगजी की हालत अब बेहतर हो गई थी और उसे इतना कुछ खिला पिला दिया गया था कि आप वो डॉल की बजाय ढोल ही लगना शुरू हो गया था। और सहन उसको बहुत ज़्यादा चिढ़ाता था, अरे देखो तो पहलवान तो क्या ही बन गया, वो तो सच में ढोल ही बन गया, कोई चलता फिरता सा भालू। और वांगजी पास उसे मुंह बना के देखता था। और फिर सैन की मामा कहते, ए खबरदार, मेरे बच्चे को कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है, तुम क्या हो हैं, अपने आप को ज़रा देखो, मेरा बच्चा हेल्दी है, उसे हेल्दी रहना चाहिए, उसने अपने साथ साथ अपने बच्चे के हिस्से का भी खाना पीना होता है, तुम जाओ अपनी डाइट मेंटेन करो, डाइटिंग करो, जो मर्ज़ी करो, जाओ तुम दफ़ा हो, हमारे बीच में आने की ज़रूरत नहीं है। और फिर सैन बात चुप ही हो जाता था। हाँ वो क्या ही करें इन लोगों का, सब तो जैसे वांगजी पे अपना प्यार लुटाए जा रहे थे और सैन बस तंग ही हो रहा था। और इस सारे टाइम में वो जैसे वांगजी से बात करने के लिए भी तरस गया था। और पहले वांगजी जो कि इतना ज़्यादा सैन सैन और चीकू चीकू करता था, अब तो वो बस एक ही नाम पुकारता था, शिवू शिवू। हाँ बच्चे का नाम भी पड़ ही चुका था शिवू, जो कि उसे ग्रैनी ने दिया था। वो शिवान होगा बस पेपर्स में, वो किसी के लिए शिवू बन चुका था, किसी के लिए छोटू और किसी के लिए जूनियर ही था।
और आज सैन ने कितनी मुश्किल से ही टाइम निकाला था। सारी औरतें जो कि बाहर धूप में बैठी हुई थीं, वो ऑरेंजेस खा रही थीं। सर्दियों का मौसम जो था और ग्रैनी जो कि लेटी हुई थी और मामा पता नहीं कहाँ ही बिजी थी। और थैंक गॉड शिवू भी बस सो ही रहा था। और फिर सैन बस वांगजी के पास ही आ गया, जो कि अपने रूम में बैठा न जाने टीवी पे क्या ही देखे जा रहा था। तुम्हें बिल्कुल मेरा ख्याल नहीं है, तुम बस मुझे भूल ही गए हो। नहीं चीकू, ऐसा कुछ भी नहीं है, आप खुद ही इतने ज़्यादा बिजी होते हो और वो सारी आंटीज़ और मामा और ग्रैनी वो बस मेरे साथ ही होती हैं, तो आप तो आते ही नहीं हो, आप खुद मुझे टाइम नहीं देते। अरे मेरी जान, मैं सच में बहुत ज़्यादा मिस करता हूँ तुम्हें, तुम्हारे वंस मोर को। वैसे कितना ही टाइम हो गया, पूरा एक महीना हो चुका है। अब तो शिवान भी एक महीने का हो गया है। तुम्हें नहीं लगता कि वंस मोर एक बार फिर से हो जाना चाहिए? नो मोर वंस मोर। क्यों क्यों नहीं? आज जैसे सैन ने पहली बार ही फरमाइश की थी और पहली बार ही उसको नो मोर सुनना पड़ गया था। ये क्या बात हुई बाओबे, मैंने हमेशा तुम्हारे वंस मोर का ख्याल किया, तुम भी एक बार मेरी बात नहीं मान सकते। देखो चीकू, बाहर बहुत ज़्यादा सर्दी है और मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा अपसेट है, मैं पहले कितना ज़्यादा वीक हो गया हूँ। और फिर सैन ने जैसे उसे सर से लेके पाँव तक देखा, जो कहीं से भी वीक नहीं लग रहा था, खा खा के तो पूरा हाँ डॉल ही बन चुका था। कहाँ से वीक हो तुम, एकदम पहलवान तो हो, और क्या तुम इतने वीक हो गए हो कि अपने हस्बैंड को नहीं बर्दाश्त कर सकते? नहीं चीकू, ऐसी बात नहीं है, बस मैं वीक हूँ, मुझ में बहुत ज़्यादा कमी हो गई है, यू नो मैं बहुत ज़्यादा वीक हो गया हूँ, मुझे फीड करवाना पड़ता है बच्चे को, और वैसे भी इतनी ज़्यादा सर्दी है, आई एम सॉरी, मुझसे नहाया नहीं जाता, बहुत ठंड है, प्लीज़ हम किसी दिन और करेंगे। और सैन तो जैसे राह नहीं रह गया था, क्या ये वही वांगची है जो कि खुद पास उसके ऊपर ही गिरे रहता था। मैं देखो इस बात को याद रखूँगा, तुम अपनी बारी ऐसे कर रहे हो, मैं कुछ नहीं कर रहा, प्लीज़ आप जाओ यहाँ से, नहीं तो ग्रैनी आ जाएंगी और अभी उन्होंने बस मेरे लिए ऑयल ही गर्म किया होगा, फिर वो मेरे सर की चंपी करने वाली हैं। वाह, सारे ऐश आराम तुम्हारे और मेरा क्या होगा। बस ठीक है पाओ पे एक बार कर लो ना प्लीज़, थोड़ा सा चलो ऊपर ऊपर से कर लेंगे, मैं कुछ भी ज़्यादा डिंग डोंग नहीं करूँगा, तुम्हें पेन नहीं दूंगा, मैं अभी आता हूँ दरवाज़ा बंद करके। सैन थे तो आज सब्र ही नहीं हो रहा था और वो वांजी के देखते ही देखते जाके डोर को जैसे लॉक ही कर आया था और बाहर से ग्रैनी ये सब देख ही रही थी। हाँ वो उठ चुकी थी और अब सैन के प्यार के बीच में हलल पड़ने वाला था। सैन बस बिल्कुल वांजी के पास ही आ गया था। भाव पे चलो ना थोड़ा सा, चलो थोड़ा सा कर लेते हैं ना, कुछ नहीं होता, मैं तुम्हें गर्म पानी से नहला दूंगा। अच्छा चलो आओ ना, वो उसे कह रहा था, लेकिन वांगजी नहीं मान रहा था। देखो आप मेरे करीब आए ना, मैं साथ में शोर मचा दूंगा, फिर सोचो क्या इज्जत रह जाएगी आपकी। सारी आंटीज़, मामा और ग्रैनी क्या आपका हाल करेंगी आप नहीं जानते।
तुम ऐसे कैसे कर सकते हो? मैं तुम्हारा हस्बैंड कोई रेपिस्ट थोड़ी ना जो ऐसे शोर करोगे। हाँ हस्बैंड हो तो क्या हुआ, हस्बैंड भी बिना इजाज़त के नहीं कर सकते, बिना मर्ज़ी के। अच्छा तो जो पहली बार करवाया था उसमें मेरी मर्ज़ी तो नहीं थी, तब क्या हुआ था? तब तो चुपचाप करवा लिया था। और आप देखो कैसे तुम्हें हकूक याद आ रहे हैं अपने। ठीक है एक बार कर लो, कोई नहीं कह रहा मैं और ज़्यादा करने को। नहीं मैं नहीं करने वाला। ठीक है मत करो, मैं खुद ही कर लेता हूँ। वांग जी को सहन ने एकदम से लिटा ही दिया था और वांग जी जैसे फिर से अब बैगने लगा था, लेकिन तभी जैसे दरवाजे को किसी ने पीट ही डाला था। चीकू बाहर दफा हो जाओ तुम, तुम में कोई शर्म हया है नहीं। दादो क्या दादो, दरवाज़ा खोलो, उन्होंने बाहर से चिल्ला के बोला था। और सैन जो के पास अपनी शर्ट के बटन खोलते खोलते रह गया था और वांग जी ने जल्दी से ब्लैंकेट ही ऊपर ले लिया था और फिर सैन को दरवाज़ा खोलना पड़ रहा था और ग्रैनी जो के पास उसे गुस्से से देख रही थी। नहीं तुम क्या करना चाहते हो? नहीं मैं पूछ रही हूँ तुम चाहते क्या हो? ग्रैनी क्या हो क्या? नहीं तुम में कोई एहसास है कि नहीं है? मेरा बच्चा वो बेचारा इतना ज़्यादा कमज़ोर हो गया, अरे देखो सूख सूख के बेचारा तिनका ही बना हुआ है और तुम तुम फिर से शुरू हो रहे हो। ग्रैनी क्या किया मैंने? तुम्हें खुद पता है तुम क्या करने वाले थे, चलो दफ़ा हो जाओ। और अभी बहुत ज़्यादा उसको रेस्ट की ज़रूरत है, अभी तुम्हारा बच्चा बहुत छोटा है और तुम क्या चाहते हो हैं मेरा वांग जी क्रिकेट टीम पैदा करे तुम्हारे लिए? नहीं करेगा वो, दफ़ा हो जाओ यहाँ से और उसके पास आने की कोई ज़रूरत नहीं है। ग्रैनी ने जैसे उसे डांट दिया था और सैन बस चुपचाप बाहर ही निकल गया था। और किधर जा रहे हो तुम? आपने खुद ही बोला है दफ़ा होने को, दफ़ा हो रहा हूँ। हम्म, खुद दफ़ा नहीं हो, ये अपने शिवू को भी साथ लेके जाओ, देखो इसे साफ़ करके लाओ। व्हाट, मैं साफ़ करूँ? हाँ तुम साफ़ करो, तुम इसे दुनिया में लाए हो ना, तो चलो साफ़ करो। वांग जी चलो इधर आओ बाहर, मैं तुम्हारे सर में तेल लगा दूँ। वांग जी चुपचाप मासूम बच्चे की तरह उठ के अब ग्रैनी के साथ ही जा रहा था और वो बस ग्रैनी के सामने बहुत ज़्यादा मासूम बन के आहिस्ता आहिस्ता ही चल रहा था। और फिर सैन ने बस उसे दांत पीस के देखा था। हाँ ठीक है, कब तक ग्रैनी रहेंगी तुम्हारे साथ, आज आके तुम्हें मेरे साथ ही आना है। ठीक हो गया, मैं सब याद रखूँगा। वो जैसे गुस्से गुस्से में सोच रहा था और फिर शिवू जो के पास गला फाड़ फाड़ के रो रहा था। और फिर सैन ने बोला, अरे मेरे बाप आ रहा हूँ, चुप हो जाओ तुम। पहले तुम्हारी माँ क्या काम थी जो फिर तुम्हारी ग्रैनी भी आ गई और मेरी माँ क्या काम थी। सब देखो मुझे तंग करते रहते हो। मैं एक अल्फ़ा होके, नो I am sorry, एक निकमा होके जैसे नैनी बन के रह गई हूँ, अपने बच्चे के पैम्पर धो रहा हूँ, क्या ही करूँगा मैं। सैन ने जाके फिर से जैसे शिवू को उठा ही लिया था और शिवू ने जैसे फिर सैन के ऊपर फिर से सुसु कर दिया था। ओह मैं क्या ही करूँ, बस मैं क्या ही करूँ, मेरी किस्मत ही ऐसी है। वो उसे लेके अब जा चुका था और अब वो उसे साफ ही करने वाला था।
वांग जी और सैन बस ऐसे ही अपनी लाइफ में लड़ते झगड़ते टाइम गुजार रहे थे। और अब शिवू जो कि दो महीने का ही हो गया था और ग्रैनी का तो जाने का कोई इरादा ही नहीं लग रहा था और उन्होंने सैन को बिल्कुल भी वांग जी के करीब नहीं आने दिया था। इन दो महीने को तो जैसे वांग जी और सैन एक दूसरे को तरस ही गए थे और अब तो वांग जी का भी मन जैसे बार बार सैन के लिए तड़पता था, लेकिन ग्रैनी का क्या जो उसे बार बार बस सैन से दूर रहने का कहती और उसे कहती बिल्कुल नहीं और बच्चे नहीं, फ़िलहाल तो बिल्कुल नहीं। उन्होंने क्या ही दिया था और बस वो दोनों अब एक दूसरे को देख देख के सिवाय आहें भरने के और कुछ नहीं कर सकते थे। सैन और वांग जी आप खाने की टेबल पे बैठे हुए थे जो बस दूर दूर से एक दूसरे को देख ही रहे थे। और फिर ग्रैनी को अचानक ही वांग जी की मामा याद आ गई थी। आज अगर तुम्हारी माँ ज़िंदा होती तो वो कितना ज़्यादा खुश होती ना पिंकू। हाँ ग्रैनी, लेकिन क्या किया जा सकता है? हाँ कुछ नहीं किया जा सकता। और तुम्हारा बाप मेरा नालायक बेटा, वो तो जैसे होते हुए भी नहीं है। काश उसकी जगह वही मर जाता। ऐसे नहीं बोले ग्रैनी। वांग जी को अपने पापा के लिए बुरा ही लग गया था। हाँ वो कितने ही बुरे क्यों ना हो, लेकिन वो उसके पापा थे और वो तो बिल्कुल नहीं चाहता था कि वो मर जाएं। क्यों ना बोलूँ मैं, ऐसी नालायक और बुरी औलाद के होने से बेहतर था मैं बेऔलाद ही रहती। ग्रैनी जो कि बेचारी एकदम से इमोशनल हो गई थी और वांग जी ने उन्हें समझाया, ग्रैनी प्लीज़ चुप हो जाएं, कुछ भी नहीं है। और वैसे भी पापा ने जो भी किया उसमें उनका इतना ज़्यादा कसूर नहीं है। आपने उन्हें फोर्स किया और फिर उनकी सारी प्रॉपर्टी मेरे नाम लगा दी थी, तो उन्हें फिर चुप ही रहना पड़ा था। और जो भी उनकी बेटी ने किया वो बस अपना हक लेने के लिए किया, वो उसकी प्रॉपर्टी थी तो उसने ले ली। हाँ लेकिन मैं उन्हें माफ़ नहीं करूँगा, मैं उन्हें सज़ा दूँगा एक बार मैं ठीक हो जाऊँ। अभी शिवू छोटा है, मैं कोई रिस्क नहीं लेना चाहता। ऐसा कुछ नहीं है वांग जी, उनका कोई हक नहीं था। उन्होंने इनफैक्ट तुमसे तुम्हारा हक छीना है। वो प्रॉपर्टी तुम्हारे बाप की नहीं थी और ना ही उसकी, उस मनहूस बेटे की। क्या कह रही हैं आप ग्रैनी? हाँ ठीक है, आपने वो प्रॉपर्टी मेरे नाम लगाई थी, लेकिन वो थी तो पापा की ना, उनका बिजनेस था, उनकी सारी प्रॉपर्टी थी, उसमें उनकी बेटे का ही हक है, वो जो उनकी पहली औलाद है। तुम बिल्कुल गलत सोच रहे हो वांग जी। उन्होंने हमेशा तुमसे सच छुपाया और मैंने भी तो बस तुम्हारे बाप के प्यार में तुम्हें सच नहीं बताया और मैं बहुत ज़्यादा शर्मिंदा हूँ कि मेरी वजह से ये सब हुआ था। हाँ मैंने प्रॉपर्टी तुम्हारे नाम तो कर दी थी, लेकिन मुझसे गलती हो गई जो मैंने उसे तुम्हारा गार्डियन बना दिया था, वरना ये सब नहीं होता।
मैं कुछ समझ नहीं पा रहा ग्रैनी, आप क्या कहना चाहती हैं, प्लीज़ खुल के बताएं। वो प्रॉपर्टी तुम्हारे बाप की नहीं है, वो तुम्हारी माँ की है। और तुम्हारा बाप जो हमेशा तुम्हारी माँ को गरीब होने के और बुरे होने के ताने देता था, वो भी बस उसके चुप रहने की वजह से था। और जैसे खाना खाते खाते चम्मच तो वांगजी के हाथ से गिर गया था। क्या कह रही हैं, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। मैं समझाती हूँ। तुम्हारी मामा एक बहुत बड़े बिजनेसमैन की बेटी थी, लेकिन तुम्हारे पापा, उनका बिजनेस तो बहुत ज़्यादा ही लॉस में जा रहा था। और फिर तुम्हारी मामा के पापा ने जब हमसे रिश्ते के लिए बात की तो हम मान गए थे, लेकिन हम सेल्फिश हो गए थे। हमने फ़ायदा सोचा। तुम्हारे पापा की शादी नहीं करना चाहते थे, वो लैनी को पसंद करते थे, लेकिन हमने मना कर दिया। और फिर तुम्हारे पापा ने इसी शर्त पे शादी के लिए हाँ बोली थी कि तुम्हारे ग्रैंडफादर, तुम्हारी माँ के पापा, वो उनके बिज़नेस में इन्वेस्ट करेंगे। और फिर उन्होंने किया भी। उन्होंने अपना सारा पैसा तुम्हारे बाप के बिज़नेस में इन्वेस्ट कर दिया था और इसी शर्त पे तो तुम्हारी माँ से तुम्हारे बाप ने शादी की थी। और तुम्हारे ग्रैंडफादर वो सब कुछ अपना लुटा चुके थे सिर्फ अपनी बेटी का घर बचाने के लिए। लेकिन क्या ही हुआ था, वो हार्ट अटैक से मर गए और बाद में तुम्हारे बाप ने भी तुम्हारी माँ के साथ बहुत ही बुरा सलूक किया था। वो जो भी खा रहा था, जो भी कमा रहा था, सब तुम्हारी माँ के पैसों का था। उसका अपना बिजनेस तो कब का ही ख़त्म हो चुका था। अगर तुम्हारे नाना उनकी मदद ना करते तो आज वो सड़क पे ही होता। वो सब तुम्हारा वांग जी, तुम्हें उसको वापस लेना होगा। वो तुम्हारा हक है, तुम ऐसे उसे छोड़ नहीं सकते। तुम्हारा, तुम्हारे बच्चे का हक है, तुम्हारी माँ का हक था वो, जिसने चुपचाप उन्हें दे दिया। क्या तुम भी ऐसे करने वाले हो? तुम अपने बच्चे का हक उससे दूर कैसे रख सकते हो? इतना अच्छा भी नहीं होना चाहिए वांग जी। हाँ, बहुत अच्छी बात है तुम अपनी फैमिली का ख्याल करते हो, लेकिन कभी इतना मीठा मत बनो कि कोई तुम्हें साबुत ही निकल जाए। ग्रैनी ने उसे सच बता दिया था और वांगी जैसे सोच में पड़ गया था। उसने सैन की तरफ देखा था। पिंकू, ग्रैनी बिल्कुल सही कह रही हैं और अब मैं तुम्हारी एक नहीं सुनूंगा, आप उन्हें हिसाब देना पड़ेगा। तुम कोई प्लान है तो मुझे बता दो, नहीं तो फिर मैं उन सब को उठवाने ही वाला हूँ। नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वांगजी ने जैसे सैन के हाथ पे हाथ ही रख दिया था। क्या मतलब, तुम फिर भी उनका सोच रहे हो? नहीं, मैं अब नहीं सोच रहा उनके बारे में। मैंने सोच लिया मुझे क्या करना है और तुम इसमें मेरा साथ दोगे।
मैं? हाँ तुम तुम साथ दोगे मेरा। और बस मैं जो बोलूँ तुम्हें वही करना होगा। और उन्होंने कैसे मुझसे सब छीना है धोखे के ज़रिए, मेरे इमोशंस का फ़ायदा उठा के, मेरी अच्छाई का फ़ायदा उठा के, मैं भी वही करूँगा। मैं भी उनको धोखे का जवाब धोखे से ही दूंगा और तुम मेरा साथ दोगे। दोगे ना? हाँ क्यों नहीं, मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। सैन हमेशा अपने बाओबे के साथ है। ठीक है फिर हम जा रहे हैं कल लैन हाउस।